मैं यह आप्प्र जाप्र जलाएं यूमन री पर्दाप्शन लोगों ने लास्ट टॉपिक नहीं बढ़ा है फर्मेटो जनेसिस जो लास्ट टॉपिक पर एपसेंट है तो वह लेक्चर से कवर जरूर कर लेना जितना भी पीछे चूट गया है और नहीं आ रहा है समझ में तो सुबह में रहूंगा देशा कर पूछ लेना एक नेक्स टॉपिक आप लोगों का और मॉन्स है रैस्पॉंसिबल फॉर हॉर्मॉन्स रैस्पॉंसिबल फॉर स्पर्मेटो जैनेसिस अब इस पर्मेटो जैनेसिस होता क्यूं है बॉडी में कोई ने कोई चेंज तो होता होगा इसी लिए स्पर्मेटो जैनेसिस होता है ऐसा थो नहीं कि हमने अपनी बॉडी से कहा कि आज स्पर्मेटो जैनेसिस हो जाओ हमने अगर आज अपनी बॉडी से कहा कि स्पर्मेटो जैनेसिस हो जाओ तो क्या हो सकता है हमारी बॉडी में कई दिनों पहले से कुछ चेंज आते हैं तब जाके स्पर्मेटो जैनेसिस स्टार्ट होता है अब सुनिए द्यांसे किसी को याद इस परमेटो गोनिया मताओ क्या होगा या बना राइमरी स्परमेटोसाइब चेक है है माय टॉच्छस वगा फिर क्या होगा यह व्यांश्स वन क्या बनेगा इससे लॉड्य क्या होगी इसकी यह है प्लॉड है यह सेकंड्री स्परमेटोसाइब यह तो बूजवानी पर एट गया होगा पूरा अब इसके में क्या होगा अब अब यह उस्टू से क्या बनते हैं क्या नाम है इनका है वेरी गुड अब यह उस्टू है इनका नाम है क्यों बोलते हैं लैक ऑफ टेल ऐसे स्पर्म जिनके पास टेल नहीं है उन्हें कहते हैं स्पर्मेटिट्स फिर बाद में किसमें कंवेट हो जाते हैं कि मैच्यों स्पर्म कैसा लगता है मैच्यों स्पर्म को बनाने की प्रोसेस का नाम क्या है इस पर्मियों जैसिस ठीक है इसके बाद यह स्पर्म जो फिक्स है उसे फ्री करा लेते हैं डिटेच्च करा लेते हैं तो इस डिटेच्मेंट प्रोसेस को क्या कहते हैं इस पर्मीएशन बहुत सुम्द्द आप लों को सब कुछ ठीक हैं अब यह सारी प्रोसेस किसके अंदर हो रही है आज contar इसि अधिन्साइड सेमिनी पैरस ट्रुवित अ अ सामीनी पैरस्ट बैयुल के अंदर यह पूरी प्रोसेस हो रही है अजा यह प्रोसेस अपने आप नहीं होती है मिए इस प्रोसेस को शुरू करने के लिए हमारी बॉडी में कई सारे चेंजिट आते हैं जैसे है या प्यूबर्टी की एज़ कुन सी होती है कि मैं इतनी होती है मैं लिडिन से स्टार्ट हो जाती है 19 इंट का ते कि कि लेख आप से आप सुनो ज्ञान से जो आपका टीमेज लाइफ होता है न वही उता हुआ है अप सुनो ज्ञान से तो प्यूबर्टी में क्या होता है कि हमारे brain में एक gland so brain have special gland अच्छा gland का मतलब किस-किस को पता है अब मुझे बताओ जो जो ग्लैंट्स है उनका मतलब किसी को बना है जो कुछ सीक्रीट करें जो कुछ बनाएं तो बॉडी के अंदर जो भी बायो केमिकल्स बनते हैं उनको कहते हैं टीक है जिए था हूं पेपर की उपर लिख लो आप सभी लोग ग्लैंट्स एक ग्रॉप आफ टिशू है या फिर group of cells कहलो group of cells which secret some biochemicals जो कुछ biochemicals बनाए उन्हें कहते हैं glands clear रबाद इन biochemicals को कभी कभी कुछ लोग hormones भी कहते हैं हर्मोन समझते हो आपकी बॉड़ी के अंदर जो प्रजेंट chemicals है उन्हें नाम देते हैं हर्मोन क्लियरे बाद क्लास में बताया होगा कि कुछ ग्लेंड्स एंजाइम भी बना देते हैं तो याद रखना जरूरी नहीं है कि ग्लेंड्स chemicals ही बनाए वह एंजाइम भी बना सकते हैं एंजाइम जानते हो इंजाइम भी सुन लो इंजाइम इस जस्टा प्रोटीन एंजाइम क्या है एंजाइम एक प्रोटीन है आसान मैं समझें एंजाइम जो है बस एक प्रोटीन है विच अफेक्ट रेट ओफ बायो केमिकल रियक्शन कली तुमने पढ़ाया रेट का मतलब प्रोटीन है इस पीड रियक्शन को कितना समय लगता है तो जो एंजाइम है न यह भी रेट को कंट्रोल करता है किया करता है आपकी बाड़ी में जो भी बाईयो केमिकल रियक्शन हो रही है जैसे कि जो हम भी हमने फूद्ग खाया अब फूड कितनी जल्दी डाइजेस्ट होगा कितनी देर में डाइजेस्ट होगा यह सब किस पर करेगा समझना आया तो हमारे बाड़ी के अंदर जितने भी बायो केमिकल रियक्शन होते हैं उन सबको कंट्रोल कौन करता है समझना आया के लिए बात आके ना एक और बात गर्मियों में एंजाइम ज़्यादा अच्छे से काम करते हैं एस कंपेर टू सर्दी होगा तो कि हां एंजाइम जो होते हैं ना एंजाइम का फंक्शन डायरेक्टली प्रपोर्शनल होता है टेमप्रेचर से तो अगर टेमप्रेचर बढ़ेगा तो एंजाइम का फंक्शन का स्पीड भी बढ़ जाएगा समझना आया यह सार नो लेकिन लगबग बस 50 डिगरी सेल्स क्या हो जाएगा के लिए बास कभी-कभी अगर ज्यादा गर्मी बढ़ती है तो आपको डायरिया भी हो जाता है जानते हो पेट में स्टूल्स हो जाते हैं ऐसा लगता है ना कि आप कुछ खाना नहीं है बस कुछ पीना ही पीना है सॉलिड फॉर्म खाने में बहुत दिक्क किया अक्सर जादा गर्मी पढ़ने की वज़े से हो जाता है तो गर्मी पढ़ी तो हुआ क्या एंजाइम का एक्शन बढ़ गया समझना आया तो अब उसने फूड को बहुत जादा जल्दी से डाइजेस्ट कर दिया इसी वज़े से अब हमारी बॉड़ी में कुछ भी तो हमारे ब्रेन में ग्लैंड है इसका नाम तुम्हें शाद में पढ़ाया है हाई पो थेलमस है हां मास्टर ऑफ मास्टर यह पिट्यूटरी ग्लैंड को भी कंट्रोल करता है अचा जिन लोगों नहीं लिखा है वो पेपर क्यूपर लिख लो मास्टर ग्लैंड ऑफ प्याया नुदो यहां को अच्छिकन के अश के अच्छिकन के यह मास्टर ग्लैंड सको औन कंट्रोल करता है थिए फो मास्टर जलेडे का है चैसकल ऑफ बोडी टिर्ल تمाशगल deben of body से मास्टर ग्लेंड ऑफ बॉडी यह है spelling देख लेना पिटिट्री ग्लेंड तो मास्टर ग्लेंड क्या है याद रखना human body की बात कर रहा हूं plant body मत बूल लेना human body है तो हमारे body के अंदर एक ग्लेंड है प्रेंग में hypothalamus hypothalamus से एक hormone release होता है और उस हॉर्मोन का नाम है जी एन आर एच है इसका नाम क्या है जी एन आर एच है अगर मैं इसका फुल फॉर्म लिकूट इसका मतलब है गॉनेडो ट्रॉफिन रिलीजिंग हॉर्मोन क्या नाम है गॉनेडो ट्रॉफिन रिलीजिंग हॉर्मोन तो जब भी मेल्स प्यूबर्टी के एच पर पहुंचते हैं तभी उनके ब्रेंग से एक रिलीज होता है था सर रिलीज हो रही है प्रेंगे किस पार्ट से यह रिलीज हो रहा है गोनेडार्यो ट्रॉफिन रिलीजिंग एस जैस को हाँ अब यह आदेश देता है किसको वेरी गुड पिटियूट्री ग्लेंट को आदेश देता है तो यह पिटियूट्री ग्लेंट रिलीस करता है दो हॉर्मोन को हाँ वेरी नाइस तो इस करो ने पिटियूट्री को स्ट्यूलइट किए को compris मतलब पारड़े ना तो इस और ने पिटियूट्री ओदेडा कि आप दो अगालो एक का नाम है और झांद एक का नाम हें फैंज ह। नों के फुल ल कुम यहां लिख देता हूं लूटिनाइजिंग हर्मोन इसमें आ रहा है इस तरफ से आद नहीं आ रहा है इस तरफ लिखेंगा हूं लूटिनाइजिंग हर्मोन और एफेसेच का मतलब इसमें वाइसेक्शुल पूछ रहे हो गया वाइसेक्शुल जो होते हैं हाँ उनमें कहा से होगा वाई बोलो ना वाई क्यों बोला है इस वाई वो गवना ट्रांसजेंडर कहे दो नहीं हो सकता है ट्रांसजेंडर यह होते हैं न जो उनमें नहीं होता है वो इंपर्टायल होते हैं मतलब उनके अंदर स्पर्म प्रोडक्शन नहीं होता है ठीक है मॉलीकल स्टुमिलेटिंग हर्मोन अब ऐसा क्यों होता है इसके लिए इंतिजार करो चैप्टर नमर फाइब का जिसका नाम है प्रिंसीपल्स ऑफ इनेरिटेंस और वारियेशन अब शायद फोर हो गया है वो चैप्टर जिसमें मैं तुम्हें पूरी अच्छे से बता हूं कि ट्रांसजेंडर जो होते हैं व कि अब आपको पता होगा ल्यूटिनाइजिंग होर्मोन का एक्षिन कहां पर होता है वेरी नाइस है अच्छा कौन हुसियार है हुआ है जिवांग बताओ लेडिक सेल कहां पर होते हैं तो यादो तुम लोगों को मैंने तुम बताया है यह रहा टेस्ट इस ठीक है एंस के अंदर यह थे टेस्टिकुलर लोगिूल्स बढायें लोपस के अंदर बड़े बड़े शैल्स थे दो से थीन थेके नहीं इन सेल्स का नाम क्या था यह ब्लू कलर के जो सेल्स है और इन सेल्स के बीचों बीच मैंने बताया चोटे-चोटे सेल होते हैं इनी का दो नाम थे या तो इन्हें इंटेस्टिशिल सेल्स के लो मतलब देखो जो जहां पर रहता है उसके हिसाब से नाम है जैसे कोई पहाड़ों पर रहता है तो हम कहते हैं वो पहाड़ी लोग साथ के लिए पहाड़ पहाड़ी लोग एक नहीं एक नहीं इन्टेस्टिशिल स्पेस में जो रहती हैं इन्टेस्टिशिल सेल्स करें लिया रॉकेश्ण के सब्सक्राइब आज तक तुम्हें यह पता है फंक्शन करेंगे फंक्शन से निकाल क्या करवाते हैं यास वेरी गुड तो मैंने ऐसे पूछ लिया यह इनको स्टुमिलेट करते हैं और क्या बोलते हैं कि आप रिलीज करो रिलीज एंड्रोजन क्या रिलीज करो एंड्रोजन मेल सेक्स हर्मोन क्या है एंड्रोजन का एक्जामपल थे टेस्टोस्टिरोन जो लोग जाते होने टेस्टोस्टिरोन के वारे मां अच्छी से बता है ठीक है मतलब जो नहीं जाते हैं उन्हें नहीं बतावा लेकिन जिम वाले लोग इसका यूज बहुत करते हैं तो कि मसल्स की जो ग्रोथ है वो टेस्टोस्टिरोन होर्मोन से होती है आपकी बॉड़ी में जितना ज़्यादा टेस्टोस्टिरों हर्मोन होगा उतने ही मुसल फाइबर्स ज्यादा होंगे कुरुकु आए तो अमारी बॉडि में जो भी सेकंड्री सेक्श्ब केरैक्टर्स होते हैं जैसे कि डीप वाइस हो जाना जब लड़के बड़े होने लगते हैं उनकी अंदर चेंज आते हैं उनकी आवाज भारी हो जाती है डाड़ी मुझे आने लगती है ओर अग्रेसिवने हो जाती है गुस्सां अगेरा आने लगता उनकी बड़ी में मसल्स ग्रोथ होती है एकदम से ट्राइशेप्स आ जाएंगे या बाइशेप्स वगेरा तो यह सब सिंटम्स हैं कि मेल्स बड़े हो रहे हैं ठीक है कुछ लोगं के अपल भारा जाता है यह भी एक साइन है कि लेडिक सेल का यह फंक्शन तो तुम लोगों मैं पहली बता चुका था यह टेस्टोस्टिरोन में हेल्प करता है ठीक है इसकेंड फंक्शन सनों कि इसका फंक्शन सबसे बड़ा क्या है पता है कि इस्टिमूलेट कि स्परमेटोजेनेसिस अब बात ध्यान से जब ब्रेन से एलेच लेडिक सेल पर आएगा अब लेडिक सेल इस पर मेटोगोनिया से कहेगा कि अब तुम बनाओ होन में आया इस परम कब बनेगा जब लिटिनाइजिंग और्मोन लेडिक से खाएगा कि एंड्रोजन रिलीज करो तब ये लेडिक सेल बगल में बैठे इस पर मेटोगोनिया से कहेगा कि अब तुम स्पम मनाओ इधर में मेल सेक्स हॉर्मोन बना रहा हूं तुम दूसरी तरफ मेल सेक्स गैमीट बना दो कि अब हम मैचुर होने लगे हैं तो जैसे ही हम मैचुर हो रहे हैं उसी के साथ साथ ही तो सपंब भी तो मनना चाहिए तब ही तो आपकी मैचुरिटी कंफॉम होगी नहीं है सेक्ष्वल केरेक्टर देख लो जैसे के डीप वॉइस एक हेर ग्रोथ मनला उसकी बॉड़ी में हेर ग्रोथ होने लगते हैं थर्ड एग्रेसिवनेस उसके अंदर मसल्स का डेवलप्मेंट हां इंलार्जमेंट आप पैनिस तो यह सब एंड्रोजन की वज़े से हो रहा है कि यहां कि एवल इस से आपि रिप्रोडॉक्शन कर सकते हो हो रिप्रॉडप्शन तो इस पन से हो आ के ना तो इसको का फॉर्मेशन तभी होता है जब लेडिक सेल्संड एंड्रोजन रिलीस करते हैं और यही लेडनिक इस lives दूसरी तरफ प्रमेंटा ओनिया से कहते हैं क स्पर्मेटो जैनेसिस किसके आदेश पर रुका होता है लेडिक लेडिक सेल्स के पास जब लेच हॉर्मोन आएगा तब जाके मैं स्पर्मेटो जैनेसिस चुरू करें समझना आया तो अगर हमने लिटिनाइजिंग हर्मोन रिलीज कराना बंद कर दी आपनी बोडी में तो कभी यह प्रॉसेस हो पाएगी बस तो जो ट्रांसजेंडर होते हैं न सुलो ध्यान से अनुश ट्रांसजेंडर के अंदर से अठारा सो मिलियन नहीं होगा देखो समझो इस बात को एक बार में बन जाते हैं चालीस मिलियन से लेकर एटीन अंड्रेड मिलियन तंग ठीक है और जब एक बार मेल एजेक्यूलेट करता है जब बाहर निकालता है अपने स्पम को तो निकलते हैं 30 मिलियन से लेकर 120 मिलियन मतलब इसमें से कुछ अमाउंट बचा रहता है तो एक बार में जाला से ज़्यादा चार से पांच बार स्पम को बाहर निकाल सकता है उसके बाद उसे 90 डेस का वेट करना होगा क्या होता है अक्सर कुछ लोग महिने में 30-30 बार स्पम रिलीज करने की कोषिश करते हैं यह कोई गलत नहीं है यह सही चीज है जो लोग कर रहा है ना उनके लिए समझा रहा हूं में आप इस चीज को समझो है डिटेल में समझे उसमें कोई हसने आली बाती नहीं है यह आपके आगे की लाइफ के लिए इंपोर्टेंट है तो आप समझो पूरा बायोजी है एक पूरा साइंस है हुआ हमारी बटी बना इतना रही है है मैंने तुम्हे यह भी बताया होगा जो तुम खाते हो ना उसका बन बैट रोटी कहा रहे हो अगर दिन में तो उसका बन बैट टेंपार्ट शिर्प पाएगा बस लगभन ना स्टीडिये लगते हैं कितने दिन को जाते हैं तक तर्फ क्यों दो दो था गती हैं । लिखते हैं तब जाकि इतना स्पम बन पाता है है 40 मिलियन से लेकर इतीन हंड्रेड मिलियनаются कुछ लोग एवी डाइट खाते हैं तो उनके अंदर ज्यादा स्पॉम बन जाता है कुछ सिर्फ रोटी सब्जी खा रहे हैं उनके अंदर इतना नहीं बन पाता है तो इट डेपेंड्स ओन यूर डाइट समझना है अब मेरी बास सुनो अगर इतना ही स्पॉम बनता है और कोई परसन मंत्र में 30 बार कोशिश करता है स्पॉम को एजेकुलेट करने के लिए तो श्याद रखना स्पॉम तो सिर्फ चार से पांच बार ही निकलेगा यह मैंने बदाया भी था इसके बाद सिर्फ सेमिनल फ्लोड निकलता है नहीं सिर्फ सेमिनल फ्लोड आए सैमिनल फ्लोड सीक्रीशन होता है सीख्रीशन ओव अज्वाराम से सीघ्रेशन और प्रोस्टेड एंड सेमिनल में साइकल ग्लैंड घुम कि मनम बढ़ आया था सुनो ज्यान से कि मेल रीप्रोडॉक्टिब सिस्टम में दो ग्लैंड थे प्रोस्टेड ग्लैंड और सेमिनल अईbirthisoель ग्लैंड यह दोनों भी रहते हैं और इनके सीक्रेशन को आपने नाम दिया था सैमिशल स्क्राइव इनका एक फंक्शन तो यह था को लोको मोशन में एस पंप लोको मोशन तू स्पंप साती साथ एक और फंक्शन में ने बताया था तू निउट्रलाइज यूरेथ्रा अगर तुमको याद हो तो मैंने बताया था अगर हम पैनिस को देखें तो पैनिस में कॉमन पैसेज है मतला एक ही रास्ता है जहां से यूरिन भाराता है और उसी रास्ते से इस पंबी भाराता है ठीक है अब आप सभी लोग जानते यूरिन तो एसिडिक होता है आगे ना अगर उसी एसिड की वज़े से उसी रास्ते से अगर स्पंब निकला तो उस एसिड से स्पंब डेमेज हो जाएगा स्पंब खराब हो जाएंगे यस और नो तो स्पंब को बचाने के लिए सेमिनल फ भी तें यह यह तीन ग्लेंड है ताफ से उपर वाला ग्लेंड है सेमिनल वैसाइकल बीच वाला यह प्रॉस्टेट ग्लेंड और नीचे वाला है बल्बॉयूरेथरल ग्लेंड इसको काउपर्स ग्लेंड भी कहते हैं अब जिल लोगों नहीं पड़ें और किर्प्या करके लेक्चर नमबर 3 जरूर देखना तो सब्सक्रीं जरूर लेना उसमें यह सारी बात है मैंने डिटेल में समझाइए के यह तीनों ग्लेंड मिलकर सी क्रीशन मनाते हैं एक लूड मनाते हैं अगर किसी ने सपंग को देखा है अभी इमेज वगेरा में देखना तो स्पॉम जैसा कि जब बाहर आता है बॉडी से तो वाइट कलर का एक फ्लूड होता है लेकिन मैं तुमको क्या बढ़ा रहा हूं कि स्पॉम तो ऐसे रहे होते हैं स्पॉम तो ऐसे रॉकेट की जरह होते हैं लेकिन जब वो बाड़ी से बाहर आता है तो हमें रॉकेट जैसे कुछ दिखता नहीं है तो एक्चुली में क्या होता है यह फ्लूड होता है जिसके अंदर छोटे-छोटे रॉकेट्स प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से मैं बदाएज जब कोई मेल करता है अपने से स्पको भार निकालता है था यह और निकालता है और कि सीन को स्कों स्पम नहीं है अब सुन लो स्पम और सीमन में क्या अंतर है स्पम और सैमिनल फ्लूड के कॉमिनेशन को कहते हैं सीमन जब स्पम और सैमिनल फ्लूड मिलकर बाहर आते हैं तो उसको कहते हैं सीमन क्या कहते हैं क्लिएर बाद व्याद रखना पॉम का कलर कजी भी वाइट नहीं हूनता जो चीज वाइट मिल की फ्लूड बाहरा आती है ना पैनिस से वह पॉम का कलर नहीं है वह किसका कलर है तेक है इसके साथ this program आता है बाहर क्ומशन में ठीज आता है क्या होता है यूरेन की वज़े से तो स्पम खराब ना हो जाए इसलिए यूरेन को सेमिनल फुर्ट को स्पम के साथ बेस दें क्लिए ले बाद ये कुछ चीज़े प्रीवियस क्लास की थी थी वापिस से इस क्लास के हैं तो मैंने बताया है रिलीज होता है एक हॉर्मोंज इस देहान उसका था उर्मों को स्ट्यूंत करना इससे कहता है करना हो दो और बाट कुम छो कर ऑडियंघर के लेंगे बंदर assistant अंदर क्या आएंगे मतलब उसकी बॉडी पर दिखेंगे चेंजेस इसको हम सेकेंडरी सेक्ष्वल करेक्टर कहते हैं क्या कहते हैं यह प्यूबर्टी के बाद आना शुरू होते हैं समझना आया और यह हमें बॉडी के बाहर से दिख जाते हैं ठीक है लेडिक सेल का दूसरा काम अगर मैं तुम्हारी बॉडी में यह रिलीज कराना बंद करता हूं तो क्या तुम स्पम मना पाओगे के लिए रहे बात परिकत अब सर नहां तो दूह हर्मोन निकलना है आपने एक का मतलब भी बताया है दूसरे का भी बता दूं तो सुन लो जान से जो फॉलीकल स्टुम यह एक्षिंग हर्मोन है यह एक्षिंट करता है किस पर सर टोली सैल पर किस पर एक्षिंटर पर याद है यह सेमीनी विदैस्टीवी बीच ओ भीच यह जान है और सब्क्राइब से कहता है यह एफ एस एच कि तुम जाके नूट्रीशन दो इसको किसको न्यूट्रीशन दो अगर मैं आसान मासा में कहूं तो फॉलीकल स्टुमलेटिंग हॉर्मोन रिस्पॉंसिबल है किसके लिए इस पर्मियो जैनेसिस के लिए बताओ डेजी इस पर्मियो जैनेसिस क्या होता है हां मतलब स्पर्मेटिट से स्पम बनाने की जो प्रॉसेज है इसे हमने क्या लाम दिया था स्पर्मियो जैनेसिस यही तो का दा तो मैच्वर का वह जब खाना मिलेगा आके ना खाना कौन देता इन किसके कहने पे देती हैं तो याद लखना इस परमीटॉज जैनेसिस लिटेनाइजन ओर्मन के कहने पर शुरू आ है और स्पर्मियो जैनेसिस क्वालिकल स्टुमिलेटिंग ओर्मन के कहने सब्सčा है समझ में आया जब तक यह हॉर्मोन नहीं आएंगे यह प्रॉसेस नहीं हो पाईगा कि कमा इनली है समझो जैसे ही लुटिनाइजिक हॉर्मोन ने इस पर एक्ट किया तो यह प्रॉसेस शुरूई अब यह प्रॉसेस यहां तक ही रुख जाएगी स्परमेटिट करने लेकिन हमें तो इस परफ चाहे है तो कहां से मिलेंगे जब यह न्यूट्रिशन लेलेगा तो न्यूट्रिशन देने अलग-अलग नहीं है साथ में यह पूरा होगा तभी यह पूरा हो पाएगा मैंने अलग-अलग करके इसलिए पढ़ाया है ताकि तफ ना लगे कॉंप्लेक्स ना लगे अम मिला दिया दोनों को समझना है कि इसके होने की वज़े से यह होता है के लिए अरे बाद तो लिए अब अच्छा पहले एक बार पढ़ लो किसी को कोई समस्या तो नहीं है हुआ है हों मॉन स्रेकों सिवल फॉर सपर्मेटोजेनेसिस में तो आपको देख शुख कौन-कौन से याद रखने सिर्फ तीन हार्मोन याद रखने हैं है है हां सबसे पहले अले को है ऐसे यारग फास्ट अर्मोन इस जीन आरएच है कि सेकिंड नार्मान इस लुडिदीन लेटेगा है तो तीन होर्मोन्स हैं जो रिस्पॉंसिबल है किसके लिए अगर किसी मेल के अंदर बनाना है तो तीन होर्मोन की जरूरत पड़ेगी इस पड़ेगी जिव्या कितने होर्मोन कौन कौन से हाँ ठीक है समझना आया कौन कौन से टीनों का फंक्शन बताएगा कोई है कि इनों के फंक्शन है कि बताऊगे रुद्ध बताओ शुरू से बताओ जी आने रेज कहां से रिलीज हुआ किस पर एक्ट करेगा फिटी उट्री पर करेगा उससे क्या काएगा कौन कौन से लिटीनाइजिंग हॉर्मोन का काम क्या है हाँ स्टुमिलेट करना उससे क्या होगा मेल एक्स हॉर्मोन मनेंगे मेल एक्स हॉर्मोन का क्या है हाँ कि सेकेंड्री सेक्शवल केरेक्टर बनाना हमारी बड़ी में जो इसे कल कीरेक्टर से वहाजाना तो वह किसकी विज़े से सोता है और दूसरा इसको कहना की स्पर्मेटोगोनिया से कहना कि स्पर्मेटोजनेसिस कुछ शुरू कर दो नूट्रीशन वाला काम किसका है नहीं मैं इसका बता रहा हूं इसके दो को फंक्षन है एक स्पर्मेटोजनेसिस को शुरू करना और एक मेल सेक्स हॉर्मोन को बनाना इसका सिंगल फंक्षन है कि सटोली से कहना कि जाकर को मैच्योर कर दो समझना है आए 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 वह वह इंक्रीजिक में बदाया था अगर फीमेल करने लगें लेने लगें तो उनकी बॉड़ी में भी टेस्टोस्टेरोन और मॉन रिलीज होने लगता है तो उनको गुस्सा ही वहत आएगा देखें कभी काम मैं सब्सक्राइब कर देखना है इस तरीके से लेकिना चाहते हो गया कि मैं लिखा हूँ अब वह को भी एजी लगता है अब अब लेको लेकलो लेकलो अर्मों लेकलो रिस्पॉंसिवर तो लेको फस्ट इस पर मैंटो जैने से स्टार्ट्स डूरिंग यूवर्टी अब लिखाने से यह कि अब तुम्हाने आइडिया मिल जा था पेपर में कैसे लिखना है स्टार्मेटो जैनेसिस स्टार्ट्स दूरिंग प्यूवर्टी तो अब शुरू होता है प्यूवर्टी बाइड बाइड इंक्रीज इन और इंक्रीज इन और रिलीज इन या तो कंसेंट्रेशन उसका बढ़ी जाएगा या वह रिलीज होना शुरू होगा रिलीज इन कंसेंट्रेशन ओफ अच्छा कंसेंट्रेशन तुम सॉल्यूशन में बढ़ते हुए आ रहे हो आज ही तक पढ़ें ना कंसेंट्रेशन अमाउंट ठीक है हां कंसेंट्रेशन ओफ हाइपो थेलामिक कंसेंट्रेशन ओफ हाइपो थेलामिक हॉर्मोन हाइपो थेलामिक हॉर्मोन का कंसेंट्रेशन बढ़ता है नोन एज जी एन आरेच या केतने से गोनेडो ट्रॉफिन रिलीजिंग हॉर्मोन पूरा लेकल लेना तो प्यूबर्टी के टाइम पर आपकी बॉड़ी में जी एन आरेच का कंसेंट्रेशन बढ़ जाता है ठीक है अगला पॉइंट लिखेंगे नेक्स बोलूं इस जी एन आरेच हॉर्मोन इस जी एन आरेच हॉर्मोन एक्ट्स ऑन इस क्यों पर एक्ट करेगा यह खुशी एक्ट्स ऑन पिट्यूट्री ग्लेंड एक्ट्स ऑन पिट्यूट्री ग्लेंड तो रिलीस और क्या रिलीस करवाएगा एक्ट्स ऑन एक्ट्स ऑन एक्ट्स ऑन पिट्यूट्री तो रिलीस तो डिफ्रेंट हॉर्मोन तो रिलीस तो डिफ्रेंट हॉर्मोन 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 त That is I.E. That is Luteinizing Hormone and Follicle Stimulating Hormone, यह लिखा है, पूरा नाम लिखना, LH और FSH, Luteinizing Hormone and Follicle Stimulating Hormone, यह लिखा है, ठीक है, थर्ड पॉइंट, थर्ड पॉइंट में लिखना, LH, सिंपल LH लिख लो, समझ गहें आप LH का मतलब क्या है, LH acts on, LH किस पर act करेगा, LH acts on, Lydic cells, LH acts on Lydic cells, LH acts on Lydic cells, to release, to release, androgen, to release, release, not release, androgen, नहीं, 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 एंड्रोजन एक किलास है, मतलब मेल सेक्स, हॉर्मोन के कई सारे नाम है, अलाग-अलाग, उनमेंसे एक example है, testosterone, मतलब ये, इसका एक example है, ऐसमझो, animal एक किलास है, समझो, अब animals के अंदर कई सारे लोग आते हैं न, कुछ लोग दो पेरों से चलते हैं, कुछ लोग चार पेरों से चलते हैं, है के नहीं, अब हम भी एक animal ही जो है, यस वर नो, और lion भी एक animal है, लेकिन हम में थोड़ा सा difference है, ठीक है, लेकिन जब animal को एक पूरा नाम दिया जाएगा, तो उसमें हमको भी यूज कर लिया जाएगा, ऐसे ही androgen भी एक class है, जिसके अंदर male के कई सारे hormones आते हैं, हमें के लिए रहा है, हाँ, और भी होते हैं, अब मेरी बास सुने हैं समय लो, होता है, लेकिन बहुत काम होता है, एक्शली में क्या होता है, बढ़ भी सकता है, यह मैंने बताया भी जा लोगो, चुरुबात की classes में, अगर आपकी body में estrogen बढ़ाना है, तो milk products जादा खाने लगो जादा milk प्यो, जादा धही खाओ, पनीर खाओ, हाँ, यह सब चीज़ें खाओ, एक लेवल से जादा कुछ खाओगे प्योगे तो नुपसानी होगा ना, वो तो toxic है, है के नहीं, तो उससे क्या होदा, medulla oblongata जो है न, वो body को control में नहीं रखता है, फिर आपकी body excessive काम करने लगती है, तो sperm का automatic release होने लगता है, आपकी body में sperm store नहीं हो पाता है, तो सुनो, estrogen body के इंदर बढ़ जाता है, अगर हम dairy products को ज़्यादा यूज़ करने लगती है, तो इससे एक विमारी भी हो जाती है, जब भी जाओ न, तो जब भी जाओ न, तो यह इतना खाना, यह उतना मत खाना, इससे यह हो जाएगा, इससे हो जाएगा, तो वो तकने लगते हैं, और आट से दिखने लगते हैं, तो अच्छा, थोड़े से, समझना है, अरे, हसना है क्या है, पढ़ रहा है उनों तुम पूल, हाँ, समझ गा है, बस बस समझ गा है, छोड़ो रहे हैं, चलो चलो ठीक है, यह हो गया, क्या लिखा लेने, रिलीज एंड्रोजन, रिलीज एंड्रोजन, ब्रैकेट में लिखना, मेल सेक्स हॉर्मोन, आज का वीडियो विल्कुल अच्छा बनेगा, कोई वाइस वाइस करेक्ट नहीं होगी, इसमें, ठीक है, ठीक है, और, एक्जामपल लग लेना, टेस्टोस्टिरोण, सुबार का किया, अरे मैं, मैंने तुम लोग तो रिवीजन के लिए आते हो ना, स्. तुम लोग वीडियो 把 accelerated user स्वेंगा, कल तो मैं रहूँगा, कल पुछ लेना जो पूचण आटिक है, अब टेस्टोस्टिरोन का पेंगए बनादा यह वे लिवाब खकरत अधाल करें, utetel आ हम तेस्टोस्ट्टिरा लोग यह इसना फंक्सम्सिन जानातों पिपर की उपर लिख लो गई जा वहीं नीचे अड्जिस कर लो वहीं जहां लिख रहे हो इट है लुप सिंट जिसने नहीं लिखा है बाकी में पहले लिखवा चाहा हूं इसका पंचन इट है लुप सिंट ड Ay Out Development पॉप शेकंडनी केक्शॉल करेक्टअ अप इद व्ललपमेंट सेकंडली शेकश्वल क्यारेक्टअ त अहब इया लेख लो 콘डड्रे से क्ट्रेश्व क्या होते हैं या लेख लो सेकंडरी सेक्च्छ पारेक्टएस लच्टर अपर ड्रैकेट में sexual characters क्या-क्या होते हैं लिख लो heavy or deep voice भारी आवाज हो जाती है मेरी आवाज को अभी पहलकी है heavy or deep voice अगला लिख लो excessive hair growth excessive hair growth excessive hair growth on body एक और लिख लो enlargement of penis enlargement of penis इसके बाद लिख ले ना increases aggressiveness increases aggressiveness ज्यादा टेस्टिरेंस से गुस्साई बहुत आता है अगे चैमिना की जगे आप muscle growth लिख लो increase in muscle fibers increase in muscle fibers muscle fibers बढ़ जाते हैं increase in muscle fibers एक और फंक्षन है इसका अले डिक सेल्स का लिखो अने एक्समें लिखना एन अधर फंक्षन ओ लेडिक सेल इस अनधर फंक्षन ओ लेडिक सेल इस आनधर फंक्षन ओ लेडिक सेल इस तु स्टुमिलेट स्पर्मेटो जेनेसिस तु स्टुमिलेट स्पर्मेटो जेनेसिस करते इस को शुरू कुराता है किसके कहने पर अरे इसके है वही होर्मोन तो कराएगा अगला लिख लो FSH जल्दी से फॉलीकल स्टुमलेटिंग हॉर्मोन FSH लिख लो फॉलीकल स्टुमलेटिंग हॉर्मोन एडिंग है FSH जी थBLE हो था सब्सक्राइड लो डशी होर्मोन एक्सान फिस पर एक करता है एं तो बासिद अजय करT бол रहुं हूं? सिर्टोरी तरह था। तरहूरो अलुक्क। क्रकवख तरह थे में है ? क्लِّ और हैं नहीं क्ली throttle's लिस्टंड, में नूर्टर Seri CAR, झारो, तarna तरह, पकक्रवा helps. spermatids and developed them into and developed them into and developed them into किसमें convert develop करा देंगे mature sperm mature sperm note point लिखना किसी के नीचे note point लिख लो FSH helps in spermiogenesis FSH help in spermiogenesis किसमें help परते हैं spermiogenesis सौझना है क्या है spermiogenesis spermatids से sperm में convert हो जाना स्पर्मेटोगों करता है follicle stimulating hormone अब बता हूँ मुझे यह पूरा clear है यह पूरी process spermatogenesis किसकिस hormone की वज़े से कौन-कौन सा step आता है clear है अब बेसिकली तीनी और हाँ बुलो कि स्पर्मेटोगों यह पूर्मेटोगों यह यह होते हैं कि स्पर्मेटोगों यह का मतलब है मेल जर्म सेल जहां से स्पम बनना शुरू होता है इस तरीके से जिसको लिखना है वो लिख भी लो इस तरीके से लिखना है लिख लो ज्यादा फायदे में रहते हैं ऐसे लिखने होई तर लास्ट मैं पूरा चैप्टर तो कॉंक्लिट करूंगा ही एक पूरे पेच पर अब लिखना पड़ेगा भी नहीं लिखोगे तो कि लास्ट में तुम्हारे इतना बड़ा चैप्टर होता जा रहा है वे जगह पर तो चैगी ना तुम्हें कि अ कि कंसाइस को करना पड़ेगा ना कि अध्य कला ओन्हें हो गाने इस रहे इतना इतना लेख लो ओ सबस्तै को अधिसाए की अधिये कुल सोबाहां के तुम लों काम क्या पता है सब्सक्राइब हुआ हुआ है तो सब्सक्राइब से पढ़ो है जिन्हें नहीं किया यह तुम हाना है तुम में युमंड री प्रदक्शन भी तो इस चोड़ो है उसको भी पढ़ेंगे दस से वैरा बारा वे दक आउगे न एक गंठा पहले वह मपढ़ना कि इतना बचाएं कि अच्छा फर्स सेप्टर कितने वह कंप्लीट हो गया है हुआ है हुआ है हुआ है नहीं लोगों को बदला हुआ जो लोगों नेव एडिवीशन से पास्टर नहीं हुआ कदम तीन बस बस तीन है तीनी लेक्चर से इसमें जादा लेक्चर है नहीं तीन-चार लेक्चर है बस यह चैप्टर बढ़ा है चीजहों से समझ रहे के लिए अचाही काम कर लो पहले सबी लोग इन लोगों को रिटेस्ट हो जाएगा तुम्हारा टेस्ट हो जाएगा को सब्सक्राइब पहले कंप्लीट तो करो फिर मैं डिसाइड करूँ कि अलाव ये संडे नहीं इसके बाद वाला संडे आएगा किछले संडे को मैं काम कर हुआ सट्रडड़े को लिए और फैस्टामिक प्रटी के लिए अगले वाले सट्रड़े को लेएगं के फर्स चैप्टर का टेस्ट है दिखना सट्रड़े को टा प्लांट वाला उसका टेस्ट वह अमेर से पढ़ लेना तो एक वार वो पूरा चैप्टर जिल लोगोने नहीं पढ़ाया नहीं पढ़ाया वोसे अलग से वह भी पढ़ लेना आप सुनो सैटर्डी को कौन सा डेट इस दिल्ली बताना अरे डेट पूछ रहा है नाइंटीन माई को है ठीक है एक टेट बोलो है ट्वेंटी माई है ठीक है चैप्टर वन का टेस्ट है ठीक है लगवक्त तुम लोगे पास नौ देना है ठीक है अब इससे तैयारी शुरू कर दो तुमने भी यह साहिल पस्टर कर टेस्ट इस वार देदेना लेकर जल्ली गदम करो जल्ली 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 सेंटे दिखाना क्या क्या पढ़ लिया ना देवें नोट्स यह नोट्स है क्यों नोट्स है अधर आप से घर फेर होती है अधर सुनलो जिस देन टेस्ट लूँगा उसे सब्सक्राइब नोट्स भी चेक करूँगा ठीक है पास्टर के नोट्स मैंने बेज़ दिया गुरूप पे जिसके पास नहीं हो बना लेना ठीक है जिरॉपस्ट मितना जिरॉपस और दो जिरॉपस्ट कराने जाले लुट रॉपस्ट ज लिखो नेक्स पोइंच्ड आटिंग उन्होप इस च्रॉक्शर ओफ़सपॉंग नुए तो फेमिल सुरु कुछ बोस पंड को मैं सब्सक्राइब को अस्पम मैं लेखो a sperm is composed of a sperm is composed of a sperm is composed of head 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 नहीं होता सिर्फ है एड कॉमा नेक कॉमा मिडल पीस नेक तो पहले हैड फिर नेक फिर मिडल पीस एड नेक मिडल पीस हाँ लास्ट मिलें ना टेल है तो इस पंके चार हिस्सें यह माइक्रोस्कोप से देखेंगे तो देखता है कि अगरे कि अगरे कि अगरे कि अगरे कि कि अगरे कुछ इस तरीके का होता है स्कॉम्ट कि पुम्ट कि बैलन उख्लासस सुना है मैं बैलने व्लासस अनिवल कि पढ़ाया होगा आए मंधिया यह पैक जी में हुआ थोड़ा थोड़ा हाँ कई सारी चीवे से मिलता है क्या हानी पीने जाना है 27 होगा है यहां आप जोड़ा से मिलता है यहां प्रॉटार थोड़ा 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 है थोड़ा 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 है जले जा नीचे जले जाओ देखे हैं जल्दी जाओ कि इस हैल नहीं इवटा माइटोकॉंट्री आएं जानते हो ना तो इस पॉम को आगे बढ़ने के लिए बहुत सारी एनर्जी चाहिए होती है तो सारी एनर्जी इस माइटोकॉंट्री के अंदर होती है यह स्पॉम का हैड रीजन है और यह देख रहा है बीच में छोटा सा स्ट्रक्चर यह नेक है कि माइटोकॉंट्री वाला रीजन है यह मिडिल पीस की स्पेलिंग सही है कि आई आई आठा है ना असाइए ना अगे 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 असनल यानसे इस पर में सबसे इंपोर्टेंट पार्ट है एड इंपोर्टेंट इसलिए हटी कि तुम लुग बना बद्पर गवारी है और तुम अठाटी वुद्अजय गवर्लार्गव लिए जंदी जंदी अग्यारा सनौव अब द्यांसे अब इंपोर्टेंट पार्ट है है अब है इंपोर्टेंट पार्ट इसलिये हेड के जो सबसेट एपेक्स जान हो इप एक मिलाब उचाई सबसेट टॉप इसको कहते हैं एक क्रोस पहां हो टेप वाला पोर्शन होता है इसका नाह होता है एक्रोसों इस एक्रोसों में प्रेजेंट रहता एक एंजाइम है आइड्रोलाइज एंजाइम अच्छा क्या फंशन इस नाइम का तो लो ध्यान से कि तो पैनेट्रेट और दीग्रेट ओवा वाल्स और एंप स्पंप तो मूव इंशाइ ओवा दूला जान से जो वाँ होता है इसके आसपास एपात एं condition आ प्रेज प्रेजंट प्रेज़ेंट गोता है वां-पे नियुकिटी तो आप यह वाल्स को रोकने की कोशिश करती है तो इस पॉम के अंदर एक्रोसोम है उपर वाले पार्ट में यह सबी वाल्स को तोड़ता हुआ स्पंग को अंदर ले जाता है और एक बार कोई एक स्पंग ऑवा के अंदर चला गया पर्टिलाइशन हो गया कि अगैं है क्या है क्या है इस पॉम और ओवा को मिलकर बीच में कई सारी दीवाले अब इन दीवालों को अटाने के लिए कोई एक ताकतवार इंसान साथ है कि नहीं तो वह कौन है एक्रोसों कौन है और यह क्रोसों क्या करता है इन दीवालों को तोड़ देता है और स्पम से कहता है कि जी ले अपनी सिर्फ यह तो यह तो यह दखना कि अग्याइब यह देख रहे हैं यह नूकलियस यही नूकलियस जाके ओवा के नूकलियस से मिल जाता है और उससे हो जाता है जाएगोट का फॉर्मेशन यह सब हम फर्टिलाइशन में दुबारा से पढ़ेंगे अभी बस तुम्हें सपंकर डाइगराम देखना है और यह अ और यह लिखने ना एक्रोसों एक्रोसों जो पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट है कि पूछूंगा मैं जो फार्टिलाइशन पर है आ सकते हैं कि 40 परसेंट वहीं पर रहेगा है और क्या पूरे लग दूंग त्रिफ्टी अच्छा सुनलो सब्सक्राइब की टाइमिंग जिस दिन टेस्ट होगा ना उसे टाइमिंग साड़े तीन से ने साड़े तीन से तुम्हें टेस्ट देने आ जाना है अब लिख लो उसके बारे में जल्दी लिख लो स्कॉम के बारे में पहले लेको हैड रीजन हैड के बारे में लेके लिखेंगे स्वम का है क्या बोलता है कोई बात नहीं है में लिखना लेको फोड़ा है याड के लिखो लेको इट कंटेंस ए एन ए एलोंगेटेट अब इद कंटेंस एड एलोंगेटेट एप्लोइट नुकलियस एट कंटेंस एन एलोंगेटेट एप्लोइट नुकलियस है एप्लोइट नुकलियस कॉमा जो पहले आया इसको पहले मिलते हैं आरे चीक है लड़ो मन तुम भी पहले आजाना तुम लेले लाम मैं किसी को कुछ कहते हैं लिखना इप्लोड पॉर्शन ऑफ स्पांप इप्लोड पॉर्शन एप्लोड उपर वाला सुन्लो मेरी बात इंग्लिस को वर्ट है एप्लोड बायो में नहीं आता है जब भी एप्लोड का इस्तेमाल होगा तो ऊपर की बात कर रहे हैं टिप पर एप्लोड पॉर्शन ऑफ स्पांप तो इस माहने जल्दी तो आ ओगे लापीकल पॉर्शन ऑफ स्पांप वेच कवर्ड वाई ना एप्लोड पॉर्शन ऑफ स्पांप इस्कावर्ड माई अ कैप लाइक स्ट्रुक्टर अ कैप लाइक स्ट्रुक्टर एस लाइँ टोपी रख दियो ऊपर महाराज पुर्यानी जमाने में वो राजा लोगों पेंदे थे हैं हाँ मुखोट टाइप का रहसा ही रगदिया है वो थौर्ण होता है थौर्ण होता है क्या हो गया है है तो सुनो बाद सुनो इसको लेको आपके अप्लाई के स्ट्रक्शर कॉल्ड एक्रोसों इसको क्या कहते हैं एक्रोसों एक्रोसों इसको अंदर इस अख्रोसों का फंक्शन क्या है अच्छा यह लिख लिए है के तुम लोगों ने जिसने नहीं लिखा और नोट पोइंट लिख लो नहीं नहीं दाइक्रोसोम इस फिलीट इथ एंजाइम्स, इसके उसरे अंजाइम्स भ्रहए हुए है। दाइक्रोसोम is filled with enzyme फिश हेल्ट इड विप इड पिं फर्टी लीएश्यन विचल सेन फर्टी लीएश्यन विद पर दिलाइशन विद ओवम आम नेख नेख फेर मिदल पीस रिटेल तली एक एक लाइन लिखने है बस लिखो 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 लो थोड़ा सा एट कंटेंस तूर सेंट्री ओल्स बियाओ